अस्सलामुअलैकुम। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपको अपनी rose plant की कटिंग अपडेट दिखा रही हूँ। यानी इन plants रोज़ की जो कटिंग्स हैं, इनको मैंने एक माह पहले ग्रो किया था और अब जो है उनमें से एक प्लांट तो मेरा बिल्कुल अच्छे से ग्रो हो गया है, वो मैं आपको दिखा रही हूँ। इसकी कटिंग जो है, इसको मैंने एक महीना पहले इस छोटे से एक पॉट में, चार इंच का पॉट है, इसमें मैंने ग्रो किया था। और आप इसकी रेड रेड सी लीव्स और नई ग्रोथ देखकर आपको मालूम हो रहा होगा कि ये बड़े अच्छे से ग्रो हो गया है और इसकी बड़ी अच्छी और फ्रेश ग्रोथ हो रही है। और परफेक्टली ये जो है इसकी कटिंग लगी है। इस पॉट में मैंने तीन कटिंग्स ग्रो की थी, जिनमें से दो जो हैं वो तो कामयाबी से ग्रो हो रही हैं। एक थोड़ी ज़्यादा छोटी कटिंग थी और एक बड़ी थी। जो बड़ी वाली है उस पर तो लीव्स काफ़ी बड़े बड़े से अच्छे से नज़र आ रहे हैं, छोटी वाली भी थोड़ी बहुत ग्रोथ कर रही है। और इसको आज मैंने जब देखा तो इस पॉट की ड्रेनेज होल से इसकी रूट्स भी बाहर आ रही हैं, यानी ये और दस पंद्रह दिन दिन तक बड़े पॉट में शिफ्ट करने के लिए तैयार हो जाएगा। फ़िलहाल मैं भी इसको रिपोर्ट नहीं करूँगी, थोड़ी सी और इसकी रूट्स मैच्योर हो लें तो फिर इसको रिपोर्ट करूँगी। इस दूसरे पॉट में मैंने तकरीबन तीन चार दिन पहले कटिंग्स ग्रो की थी। तो ये हाई टाइम है, बेस्ट टाइम है कि आप अपने rose plants की जो हैं वो कटिंग लगा दें, क्योंकि इस टाइम पे अगर आप कटिंग लगाएंगे तो वो गर्मियों के आते आते तक ना सिर्फ फ्लावरिंग पे आ चुके होंगे बल्कि वो इतनी मैच्योर हो चुके होंगे plants के ज़्यादा शदीद गर्मी को बर्दाश्त कर सकें। ये कुछ कटिंग्स मैंने अपने rose plant से लेकर उनको, उनके लीव्स को सारे हटा दिए हैं और अब बिल्कुल इसके लीव्स साफ़ कर देंगे और ये तमाम कटिंग्स जो हैं वो मैं ग्रो करूँगी। rose plant की कटिंग या बिल किसी और भी प्लांट की कटिंग जो है उसको ग्रो करते हुए हमेशा आप एलोवेरा जेल का जो रूटिंग हार्मोन है वो यूज़ करें, यानी आप केमिकल रूटिंग हार्मोन की जगह ये नेचुरल रूटिंग हार्मोन जो है उसको यूज़ करें। ये मेरा आज़माया हुआ तरीका है। इसमें आपकी कटिंग्स जो हैं वो बड़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो जाएंगी और ये है कि ये आपके पास फ्री का होता है।
तो ये है कि आप कुछ ज़्यादा कटिंग्स इससे ग्रो कर लें। हाँ ठीक है, केमिकल वाले रूटिंग हार्मोन्स जो हैं उनमें आपको जो सक्सेस रेट है कटिंग्स का वो ज़्यादा होता है, लेकिन इसमें यह है कि आप इसको थोड़ी सी कटिंग ज़्यादा ग्रो कर लें अपनी नीड के के हिसाब से। यानी अगर आपको दस बारह कटिंग्स भी आप ग्रो करते हैं तो पाँच सात प्लांट तो आपको मिल ही जाएंगे, हो सकता है इससे ज़्यादा भी मिल जाएं। तो ये है कि एलोवेरा जेल तो एलोवेरा प्लांट तो तकरीबन हर गार्डनर के पास मौजूद होता ही है। तो ये एक फ्री का रूटिंग हार्मोन आपके पास अवेलेबल होता है जिसका कोई नुकसान भी नहीं है, बल्कि आप कहें तो ये एक तरह से आपकी कटिंग के लिए इनिशियल स्टेजेस पर यानी बिल्कुल स्टार्टिंग पे एक फर्टिलाइज़र का भी काम करता है। यानी आपकी कटिंग्स को काफ़ी दिनों तक इससे फूड भी मिलता रहेगा। तो आप भी इस टाइम पे जो है अपने पुराने rose plants जो हैं उनसे कटिंग्स लें अच्छी सी और उनको ग्रो कर दें। तो ज़रूरी नहीं है कि आप पेंसिल की थिकनेस की कटिंग्स ही लें, अगर आपके पास बारीक कटिंग्स हैं तो उनको भी ग्रो करके एक्सपेरिमेंट करके देखें। और ये है कि मैंने जो आपको पहले प्लांट दिखाया है उसकी कटिंग पेंसिल की थिकनेस से बहुत कम है, लेकिन बड़े अच्छे से वो प्लांट ग्रो हो रहा है। तो ये है कि आप हर तरह की कटिंग्स जो हैं उनको ग्रो करके एक्सपेरिमेंट करें। तो I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर कोई सजेशन हो या कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं उसको जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगी। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करें। अल्लाह हाफिज़।